हेलो एवरीवन, मैं हूँ Suman Roy and welcome back to my channel. So आज हमारे वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि आपके जो दशम्शा chart है उसके lagna में, मतलब 1st house में जो भी प्लैनेट सिचुएटेड है वो आपके करियर में कैसे इम्पैक्ट डाल रहा है, उसी को लेके हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। पर उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe to TheAstroViddyalaya channel and also press the bell icon ताकि इस चैनल से रिलेटेड कोई भी वीडियोस आप मिस ना करें। और अगर आप मुझसे कोई भी पर्सनल कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो अभी आप लोग डिस्क्रिप्शन सेक्शन में चले जाइए, वहाँ से आपको सब डिटेल्स मिल जाएगा। और अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगे देन एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में अपना ओपिनियन ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा और वीडियो को जो लोग astrology फॉलो करते हैं उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। हमेशा खुश रहिए, यही प्रार्थना के साथ डिस्कशन पे चलते हैं। देखिए, dashamsha chart बेसिकली क्या होता है ये तो मैंने अपने फर्स्ट वीडियो में बता ही दिया था। तो यहाँ पे देखिए, dashamsha chart का जो 1st house होता है, मतलब lagna होता है, वो आपके करियर का जो मेन थीम है उसको दिखाता है। मतलब यहाँ पे आप करियर डायरेक्शन भी यहाँ पे समझ सकते हो, या फिर आपका जो एटीट्यूड है वो आपके करियर की तरफ कैसा रहेगा, ये भी बहुत हद तक dashamsha chart के 1st house से हम जान सकते हैं। पर देखिए, ये बस एक जनरल प्रेडिक्शन है, मैं कुछ एक पार्ट ही आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करूँगी, ठीक है, और भी बहुत कुछ देखना पड़ता है। अब देखिए, यहाँ पे dashamsha chart के अगर 1st house में आपके सन प्लेस्ड है तो ये बेसिकली शो करता है कि आपके करियर में आपका फादर का इम्पैक्ट रह सकता है, मतलब फादर से आपको कहीं ना कहीं सपोर्ट मिल सकता है, या फिर फादर लाइक कोई भी फिगर से भी आपको सपोर्ट मिल सकता है। यहाँ पे कोई भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में आप नौकरी कर सकते हो, मेडिकल प्रोफेशन या फिर higher authoritative position, leadership position, ये जो प्रोफेशनल रोल है ये आप लोगों के लिए सही रहेगा। यहाँ पे ये भी डिनोट करता है कि आपका जो सेल्फ रेस्पेक्ट है, कॉन्फिडेंस है, ईगो है, वो बहुत ही ज़्यादा आपके करियर से एसोसिएटेड है, ठीक है। तो ये बेसिकली अगर सन 1st house में है तो डिनोट करता है। कहीं ना कहीं थोड़ा सा क्रिएटिव वर्क भी यहाँ से आप देख सकते हो, या फिर पॉलिटिकल फील्ड में भी आप जा सकते हो अगर सन आपके 1st house में d10 chart में है।
अब देखिए अगर यहाँ पे मून प्लेस्ड है तो ये बेसिकली डिनोट करता है आप अपने करियर को लेके बहुत ज़्यादा इमोशनली कनेक्टेड रहोगे। और यहाँ पे मादर का सपोर्ट, मतलब आपके माँ से भी आपको कहीं ना कहीं सपोर्ट मिल सकता है करियर में। अब देखिए यहाँ पे अगर मैं करियर ऑप्शन की बात करूँ तो कोई भी वाटर रिलेटेड प्रोफेशन हो सकता है, मतलब नेवी से रिलेटेड या फिर शिपिंग से रिलेटेड। यहाँ पे कोई भी food product, dairy product, milk product से रिलेटेड भी प्रोफेशन में आप हो सकते हो, या फिर वो सब प्रोफेशन आपके लिए सूटेबल रहेगा। या फिर कोई भी सिल्वर ऑर्नामेंट्स का कुछ भी बिजनेस आप लोग कर सकते हो। पर्ल से रिलेटेड कोई भी आपका बिजनेस हो सकता है, मोती हम जिसे कहते हैं, या फिर रेस्टोरेंट वगैरह का भी आप बिजनेस कर सकते हो। यहाँ पे कोई भी प्रोफेशन जिसमें बहुत ज़्यादा केयर, नरिशमेंट की ज़रूरत होती है तो वो सब प्रोफेशन बेसिकली आपके लिए सही रहेगा। अब देखिए अगर यहाँ पे मंगल देव प्लेस्ड है तो मंगल देव अगर 1st house में प्लेस्ड है तो ये बेसिकली डिनोट करता है कि आपको अपने करियर में बहुत सारे कंपटीशंस फेस करना पड़ सकता है। और यहाँ पे ये भी डिनोट करता है कि आपका जो पैशन है आप कहीं ना कहीं उसी को फॉलो करोगे। यहाँ पे बहुत ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत होगी। यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऐसी कुछ करियर में आप हो सकते हो जहाँ पे बहुत ज़्यादा एनर्जी रिलेटेड है, बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन रिलेटेड है, मतलब पुलिस में हो सकते हो, आर्मी में हो सकते हो, या फिर इंजीनियरिंग प्रोफेशन में भी आप हो सकते हो। यहाँ पे देखिए कोई भी electronics, mechanical engineering related profession आपके लिए सही रहेगा, या फिर फायर रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन। यहाँ पे फायर की अगर बात आई है तो रेस्टोरेंट बिजनेस भी आपके लिए सही रहेगा। यहाँ पे कोई भी प्रोफेशन में आप जाओ, आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे अपना जो यहाँ पे एनर्जी लेवल है वो बहुत ज़्यादा हाई रखने की ज़रूरत है, क्योंकि आपको काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन फेस करनी पड़ सकती है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं पॉलिटिकल फील्ड भी शो करता है, क्योंकि वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा कंपटीशन लोगों को फेस करना पड़ता है। अब देखिए यहाँ पे कोई भी एथलेटिक प्रोफेशन में भी आप हो सकते हो, एथलीट बहुत अच्छे आप हो सकते हो, या फिर जिम से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन में आप हो सकते हो, मतलब बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटीज़ जहाँ पे इन्वॉल्व हो। यहाँ पे देखिए मंगल को कहीं ना कहीं हम astrology के साथ भी जोड़ के देख सकते हैं, क्योंकि मंगल देव ये याद रखिएगा कि वृश्चिक राशि को भी रूल करता है। तो अगर आप astrology रिलेटेड आपका कुछ पैशन है तो वो भी आप फॉलो कर सकते हो। इंश्योरेंस रिलेटेड कोई भी आपका प्रोफेशन हो सकता है। यहाँ पे आपको अपने प्रोफेशन में आपके अगर कोई भी छोटे भाई है तो उनका भी सपोर्ट मिल सकता है।
बेसिकली आप बहुत ज़्यादा एग्रेसिव एक बिहेवियर आपका रहेगा या फिर बहुत ज़्यादा गो गेटर एटीट्यूड आपका रहेगा अपने करियर के प्रति, ये शो करता है मंगलदेव। अब देखिए, अगर आपके फ़र्स्ट हाउस में मरकरी प्लेस्ड है तो यहाँ पे देखिए आपको ऐसा हो सकता है कि अपने फ्रेंड्स लोगों का काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिले अपने करियर में, और ये शो करता है कोई भी कम्युनिकेशन रिलेटेड प्रोफेशन आपके लिए सही रहेगा। मीडिया रिलेटेड या फिर मैं अगर कहूँ कि जर्नलिज्म आपके लिए सही रहेगा, राइटिंग से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन, यहाँ पे आईटी सेक्टर भी आप लोगों के लिए सही रहेगा, या फिर फाइनेंस से रिलेटेड बिजनेस आप लोग यहाँ पे बहुत अच्छे कर सकते हो। अगर मरकरी फ़र्स्ट हाउस में है तो मैं पहले तो जो चॉइस आपको दूंगी वो है बिजनेस। अगर और भी बहुत सारे कॉम्बिनेशन आपके चार्ट में बिजनेस इंडिकेट कर रहे हैं तो आप यहाँ पे सर्विस से ज़्यादा बिजनेस में अगर जाओगे तो आपको सफलता मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पे देखिए मरकरी रिलेटेड और जो भी प्रोफेशन है, मतलब यहाँ पे एडिटिंग हो गया, पब्लिशिंग हो गया, मतलब बुक्स से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन, एडुकेशन से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन आपके लिए सही रहेगा, ठीक है। मरकरी अगर है तो अकाउंटेंसी से रिलेटेड या फिर यहाँ पे आप बहुत अच्छे चार्टर अकाउंटेंट बन सकते हो, जैसे कि मैंने कहा कि फिनेंस से रिलेटेड, या फिर यहाँ पे एस्ट्रोलॉजर भी बहुत अच्छे आप बन सकते हो अगर आपका इंटरेस्ट है तो। अब देखिए अगर आपके फ़र्स्ट हाउस में जुपिटर प्लेस्ड है तो ये बेसिकली शो करता है कि आप अपने करियर के प्रति बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक रहोगे, बहुत ही ज़्यादा एक पॉजिटिव, एक सकारात्मक सोच आपका रहेगा अपने करियर को लेके, फेथ इन्वॉल्व रहेगा बहुत ज़्यादा। यहाँ पे आपको अपने गुरु का सपोर्ट मिल सकता है या फिर फैमिली में जो भी एल्डर पीपल है उनका सपोर्ट मिल सकता है करियर में आपको। यहाँ पे बेसिकली कोई भी टीचिंग से रिलेटेड प्रोफेशन आपके लिए सही रहेगा, बैंकिंग से रिलेटेड, फिनेंस से रिलेटेड, लॉ जुडिशरी से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन आपके लिए सही रहेगा, या फिर कोई भी रिलीजियस या फिर स्पिरिचुअल प्रोफेशन भी आपके लिए यहाँ पे सही रहेगा। मतलब बहुत अच्छे आप रिलीजियस यहाँ पे लीडर बन सकते हो, स्पिरिचुअल गुरु बन सकते हो, या फिर आपको ऐसा भी हो सकता है कि अपने प्रोफेशन के लिए थोड़ा बहुत लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल भी करना पड़े, ये भी आपको हो सकता है करना पड़े, ठीक है। अब देखिए अगर आपके लगन में वेनस प्लेस्ड है तो यहाँ पे बेसिकली ये डिनोट करता है कि आपके प्रोफेशन में कहीं ना कहीं जो ब्यूटी वर्ड है वो बहुत ज़्यादा एसोसिएटेड रहेगा, क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा एसोसिएटेड रहेगा। तो यहाँ पे कोई भी, यहाँ पे ब्यूटी प्रोडक्ट रिलेटेड आपका कुछ बिजनेस हो सकता है, या फिर फैशन डिज़ाइनिंग क्रिएटिविटी से रिलेटेड आपका कुछ भी प्रोफेशन हो सकता है। यहाँ पे बेसिकली आपका वेल्थ फाइनेंस रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन हो सकता है। यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि आपको अपने प्रोफेशन में आपके वाइफ का बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिले, या फिर आपके जो भी फीमेल फ्रेंड्स हैं उनका बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिले।
यहाँ पे कोई भी एंटरटेनमेंट रिलेटेड फील्ड के लिए भी अगर वेनस आपके लगन में प्लेस्ड है और, और बहुत सारी कॉम्बिनेशन सपोर्ट कर रही है, तो अगर आप एंटरटेनमेंट फील्ड में भी जाना चाह रहे हो तो वहाँ पे भी आप जा सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे रेस्टोरेंट बिजनेस के लिए भी अगर वेनस लगन में है तो कहीं ना कहीं आपके लिए वो सपोर्टिव रहेगा। अब देखिए, अगर आपके लगन में सैटर्न प्लेस्ड है तो सैटर्न यहाँ पे प्लेस्ड होने के कारण आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिसिप्लिन रहना पड़ेगा अपने करियर को लेके। मतलब बहुत ही ज़्यादा आपको यहाँ पे आप ऐसे सोच सकते हो कि आपका बहुत ज़्यादा ड्यूटी रहेगा टुवर्ड्स योर करियर, और एक बहुत ज़्यादा आपको रूटीन वे में वो जो करियर है वो फॉलो करना पड़ेगा और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन मेंटेन करने के बाद ही आपको सफलता मिल सकती है। यहाँ पे सफलता मिलने में थोड़ा बहुत डिले भी शो करता है। और यहाँ पे कोई भी सर्विस में जाने के लिए अगर सैटर्न आपके लगन में प्लेस्ड है तो बहुत ज़्यादा अच्छा मैं बोलूँगी, या फिर अगर आप बिज़नेस करना चाहते हो तो बिज़नेस में ऐसा हो सकता है कि आपके अंडर में जो लोग काम कर रहे हैं उनका बहुत ज़्यादा आपको सपोर्ट मिल जाए, ये हो सकता है। यहाँ पे कोई भी इंजीनियरिंग प्रोफेशन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। कंस्ट्रक्शन रिलेटेड फील्ड में अगर आप जाना चाह रहे हो, या फिर एग्रीकल्चर रिलेटेड, या फिर माइनिंग से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन के लिए अगर सैटर्न आपके फ़र्स्ट हाउस में प्लेस्ड है तो बहुत ज़्यादा अच्छा मानूँगी। यहाँ पे बेसिकली अगर सैटर्न प्लेस्ड है ना तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करते जाना होगा, बहुत ज़्यादा हार्डवर्क के बाद आपको रिजल्ट मिलेगा और एक ऑर्गेनाइज्ड वे में आपको अपना काम करना पड़ सकता है, ठीक है। पर यहाँ पे जो सक्सेस मिलेगा तो वो बहुत ह्यूज सक्सेस मिलेगा, भले ही थोड़ा बहुत डिले हो जाए, पर यहाँ पे सक्सेस बहुत ज़्यादा ह्यूज भी आपको मिल सकता है अगर आप डिसिप्लिन वे में, ऑर्गेनाइज्ड वे में अपना काम करते जाओ तो। तो देखिए, अगर आपके दशम्शा chart के फ़र्स्ट हाउस में राहुदेव प्लेस्ड है तो राहुदेव फ़र्स्ट हाउस में प्लेस्ड होना यहाँ पे थोड़ा बहुत चैलेंजेस शो करता है करियर में। मतलब ऐसा हो सकता है कि आप थोड़ा बहुत डिससेटिस्फाइड रहो अपने करियर को लेके और थोड़ा बहुत ट्रांसफॉर्मेटिव एक करियर आपको मिल सकता है। मतलब कभी बहुत ज़्यादा अच्छा हो रहा है, कभी थोड़ा बहुत ख़राब हो रहा है, ये आपको दिखने को मिल सकता है। आपके अंदर एक ऑब्सेशन भी रहेगा अपने करियर को लेके। अब वो डिनोट करता है कि किस राशि में है, तो उससे हमको पता चलेगा कि आपका जो ऑब्सेशन है वो एक अच्छी दिशा में काम करेगा या फिर बहुत ही ज़्यादा ख़राब दिशा में आपको ले जा सकता है। वो तो प्लेसमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। पर ओवरऑल अगर राहुदेव प्लेस्ड है तो यहाँ पे थोड़ी बहुत चैलेंजेस के बाद सक्सेस मिलना वो शो करता है। अब देखिए, अगर राहुदेव प्लेस्ड है तो यहाँ पे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग आप लोगों के लिए सही रहेगी, या फिर इंटरनेट, सोशल मीडिया से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन, बेसिकली इंटरनेट से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन आप लोगों के लिए सही रहेगा। यहाँ पे एविएशन से रिलेटेड प्रोफेशन भी आपके लिए सही रहेगा।
ठीक है, और यहाँ पे अगर आपके 1st house में केतु देव प्लेस्ड है तो देखिए केतु देव प्लेस्ड होने की वजह से वही मैं बात बोलूँगी जो मैंने राहु देव के लिए बोला कि डिससेटिस्फेक्शन रहेगा या फिर आप थोड़ा बहुत डिटैच्ड भी फील कर सकते हो, करियर में ब्रेक लग जाना ये भी शो करता है। मतलब आज जॉब है आपके पास तो थोड़े महीने बाद आपका वो जॉब चला जाए, ये भी शो करता है। स्पेशली 40 एज तक ये जो थोड़ा बहुत, अ, ट्रांसफॉर्मेटिव जो थिंग्स है वो आपको करियर में दिखने को मिल सकती हैं। अब देखिए यहाँ पे केतुदेव प्लेस्ड होने की वजह से कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से रिलेटेड, मैथमेटिक्स से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन आपके लिए सही रहेगा। रिसर्च से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन, ऑकल्ट, astrology, स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड प्रोफेशन आप लोगों के लिए सही रहेगा। ठीक है, तो मैंने आप लोगों को बस यहाँ पे बताने की थोड़ा बहुत कोशिश की है कि प्लैनेट के ऊपर भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि dashamsha chart के 1st house में आपका जो प्लैनेट है तो आपका मेन जो थीम है करियर का वो अल्टीमेटली क्या रहेगा। ठीक है, तो आज का जो डिस्कशन है वो यहीं तक रखते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.